भारतिय परिवार का हरेक सदस्य रिदय की बिमारी या मदुमेह से प्रभावित है इसमें बहुत सारे युवा वर्ग भी शामिल है भारत वर्ष के अनेक परिवार मदुमेह या दिल से संबंदित बिमारियों के लिए दवाओ पर लाखो रुपे खर्च करता है ऐसी दवाओ को लंबे समय तक लेने से आपके शरीर के कारियों पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है ये एक जीवन शैली की बिमारी मानी जाती है लेकिन आप जो नहीं जानते वो ये है कि आपका DNA या जीन इसमें काफी महत्व पूर्ण योगदान देता है दोस्तो आज मैं आपके साथ कुछ बाते शेयर करना चाता हूँ जो हमारे जीवन की पुरानी पद्धती को पूरी तरह से बदल सकता है अच्छी खबर ये है कि अब हमारे पास एक विकसी तकनिक है जो विभिन बीमारिया जैसे की मदुमेह, दिल की बिमारी, मोटापा होने जैसी बिमारी, बाल जणने की समस्या, थाइरोइड, कैंसर, PCOS और अन्य ऐसी बिमारिया जिससे हम पहले ही होने से बच सकते है अगर मैं आपको बताओ कि एक ऐसा तरीका है जो आपको आपकी वर्तमान स्वास्त के चुनोतियों का मूल कारण भी बता सकता है अगर आप पहले सी ही पिडित हो ठीक है, जवाब आपके DNA और आपके जीन में ही है, तो आईए जानते हैं इस नई तकनिक को स्वास्त की एक नई दुनिया में आपका स्वागत है, दोस्तो जिस दिन हम अपनी मा के गर्ब में गर्ब धारण करते हैं, हमारी मा के परिवार और पिता के परिवार की पूरी पिडि़ी से तेज जोड़ी गुण सुत्रों से जानकारी ली जाती है और यही गुण सुत्र आगे जाकर भी हमारे डियने से जुड़ जाते हैं, और इस से हमें आगे जानकारी दी जाती है, कि हम कौन है, हमारी ताकत क्या है, हमारी कमजोरिया क्या है, और हमारे लिंग सहिद, हमारी भावनात्मक और शारिरिक लक्षन क्या है, हमारे डियने मे छोटे-छोटे अनुवांशिक समस्या यानि म्यूटेशन रहती है। ये समस्या एक प्रकार की सौफ्ट्वेर के प्रोग्राम की तरह है, जो कि हमारे माता-पिता के जीन से हमें आता है। ये म्यूटेशन की परिस्थितिया जैसे हमारे रहन सहन और हमारे रोज के खान पान पे अलग-अलग प्रतिक्रिया करते हैं।